Good morning children, welcome to my YouTube channel. बच्चों आज हम सॉल्व करेंगे एक्सरसाइज 3.3 का क्वेश्चन नंबर वन का थर्ड पार्ट, जिसमें हमें दिया है दो लीनियर इक्वेशंस दिए हमें, three x minus y equals to three ये फर्स्ट है, और nine x minus three y equals to nine ये सेकेंड इक्वेशन है। और बोला है इन इक्वेशंस को सब्सटीट्यूशन मेथड से सॉल्व करो। ओके, तो सब्सटीट्यूशन मेथड से सॉल्व करने के लिए क्या रूल है, पहले फर्स्ट इक्वेशन से किसी एक वेरिएबल की वैल्यू बनाओ और उसको सेकंड में सब्सटीट्यूट कर दो। ओके, तो सबसे पहले हम हम कर लेंगे from from equation one. Equation one से क्या है equation one, three x minus y equals to three. मैं वाई की वैल्यू बना लेती हूँ, so minus y equals to three और ये प्लस का three x minus three x हो जाएगा। अब क्योंकि बच्चों हमारे पास माइनस का साइन y में है तो ये वाला साइन जो है ये राइट साइड में कन्वर्ट हो जाता है और वहां पे साइन को इफेक्ट करेगा। देखो ये जो प्लस का थ्री था ये क्या हो गया माइनस थ्री, और जो माइनस थ्री एक्स था वो हो गया प्लस थ्री एक्स, और y का साइन जो है वो खत्म हो गया। ओके, तो ये बन गई हमारे पास y की वैल्यू। अब बच्चों हम क्या करेंगे, on substituting value of y in equation 2, second equation में रिप्लेस कर देंगे। सो भरो value nine x minus three minus three y है तो y के प्लेस पे बच्चों क्या आ जाएगा, y की वैल्यू, ये y की वैल्यू क्या बनाई है हमने, minus three plus three x और इक्वल्स टू हमारे पास क्या दिया है नाइन। ओके, नाइन एक्स, अब माइनस थ्री से ब्रैकेट ओपन करेंगे, माइनस मल्टीप्लाई माइनस प्लस आ गया बच्चों और थ्री थ्री जा हो गया नाइन, फिर माइनस मल्टीप्लाई बाय प्लस क्या होता है माइनस, और थ्री थ्री जा नाइन और साथ में आ गया x equals to nine. Okay बच्चों, अब देखो यहाँ प्लस का नाइन एक्स है यहाँ माइनस का है, तो ये आपस में माइनस हो गए, कट गए, हमारे पास रह गया nine equals to nine. Okay बच्चों, अब देखो अब हमारे पास अल्फाबेट्स तो सारे फिनिश हो गए, हमारे पास लेफ्ट हैंड और राइट हैंड साइड में सेम आंसर आ गए। तो जब आपके पास इस तरह की इक्वेशंस आती हैं तो हमारे पास लेफ्ट और राइट साइड में सेम आंसर आता है, मतलब सिंगल डिजिट्स आपके पास कांस्टेंट वैल्यूज होती हैं, कोई वेरिएबल नहीं होता है, अल्फाबेट कोई नहीं होता है। तो इस तरह की जो इक्वेशंस होती हैं उनका होता है इनफिनाइटली मेनी सॉल्यूशन, मतलब कि हम जो हमें ये दो इक्वेशंस दी है इनमें अगर हम एक्स और वाई की वैल्यूज रिप्लेस करेंगे तो बहुत सारे ऐसे केसेस होंगे जहाँ पे इनके आंसर जो हैं वो लेफ़्ट और राइट साइड में सेम हो जाएँगे। तो इसलिए इनके सॉल्यूशंस बहुत सारे हैं। तो हम लिख लेंगे नाइन इक्वल्स टू नाइन हो गया, सो हम लिख लेंगे hence linear equations have infinitely many solutions. बहुत से सॉल्यूशंस हो सकते हैं इस तरह से इनके। ओके, बस ये इतना सा क्वेश्चन था बच्चों, ध्यान रखना कोई ऐसा क्वेश्चन आए तो आपको क्या वैल्यू मिलेगी, क्या आंसर मिलेगा कि इक्वेशंस के इन्फिनाइट मैनी सॉल्यूशंस हैं। ओके, अब आता है बच्चों क्वेश्चन नंबर वन का फोर्थ पार्ट। फोर्थ पार्ट क्या है? फोर्थ पार्ट में बोला है zero point two x plus zero point three y equals to one point three. Okay, ये एक इक्वेशन है और दूसरी है बच्चों zero point four x plus zero point five y equals to two point three. Okay, अब इनको सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले देखो हमारे पास डेसिमल्स हैं, डेसिमल्स में वैल्यू दी है, आप इनको डेसिमल्स कन्वर्ट करके सॉल्व कर सकते हो अगर आप इनको इजीली करना चाहते हो। तो इसके लिए जो फर्स्ट वाली इक्वेशन है देखो, इसकी मैं क्या कर रही हूँ, डेसिमल्स कन्वर्ट कर रही हूँ बच्चों। तो इसको मैं यहाँ लिख रही हूँ, क्या क्या है हमारे पास, जीरो पॉइंट टू एक्स, तो डेसिमल के बाद क्योंकि एक डिजिट है तो क्या आ गया टू अपॉन टेन एक्स, यहाँ पे भी एक है थ्री अपॉन टेन और यहाँ पे भी एक है थर्टीन अपॉन टेन। अब देखो टेन टेन है, डिनोमिनेटर सेम है, so two x plus three y equals to thirteen upon ten. Left और राइट साइड में सेम डिनोमिनेटर्स हैं तो ये हो गए फिनिश और हमें मिल गई first equation two x plus three y equals to thirteen. Okay, अगर आप फर्स्ट इक्वेशन और सेकेंड इनको नाम देते हो तो इस वाली इक्वेशन को आप नाम दोगे बच्चों थर्ड इक्वेशन। ओके, और वैसे ही दूसरी वाली का भी डेसिमल कन्वर्ट करेंगे, क्या आएगा four upon ten x plus five upon ten y equals to twenty three upon ten. फिर डिनोमिनेटर सेम है तो four x plus five y equals to twenty three upon ten. Ten cut गए, हमारे पास सिंपल इक्वेशन आ गई four x plus five y equals to twenty three और इसको आप ले सकते हो इक्वेशन नंबर फोर।
ओके बच्चों, आई होप ये इतना सा समझ आ गया आपको, डेसिमल कन्वर्ट करके सिंपल इक्वेशंस बन गई। अब हम किसी एक अल्फ़ाबेट की वैल्यू बनाएँगे और उसको दूसरे इक्वेशन में रिप्लेस करेंगे। ओके, तो जैसे मैं x की बना लूँ या y की, किसी एक की भी बना सकते हो, किसी भी वेरिएबल की बना सकते हो। तो पहले मैं लिख रही हूँ from, from equation 3। Okay, first वाली क्योंकि इसका डेसिमल कन्वर्ट कर दिया बच्चों, उसको हमने थर्ड नेम दे दिया। ओके, तो इक्वेशन 3 क्या है हमारे पास, two x plus three Y equals to thirteen. मैं एक्स की वैल्यू बना लेती हूँ। So two x equals to thirteen और प्लस का थ्री वाई माइनस हो जाएगा। और बच्चों देखो अब इसके साथ एक्स के साथ कोफिशिएंट है, तो इसलिए सिंगल एक्स की वैल्यू लेने के लिए हमें कोफिशिएंट को कहाँ ले जाना है, राइट साइड में, और वो राइट साइड में अपॉन में आ जाएगा इस तरह से। सो ये बन गई हमारे पास एक्स की वैल्यू। ओके, अब ये जो एक्स की वैल्यू है बच्चों, इसको हमें क्या करना है, कहाँ सब्स्टिट्यूट करना है, सेकेंड इक्वेशन में। सो, अ, जो सेकेंड इक्वेशन जिसको हमने फोर्थ बना लिया है डेसिमल हटाकर। ओके, तो लिख सकते हैं हम on, on substituting the value of x in equation fourth, क्योंकि फोर, फोर इक्वेशन बन गई है। तो फोर इक्वेशन क्या है बच्चों हमारे पास, four x plus four x plus five y equals to twenty three. Okay, तो एक्स की वैल्यू यहाँ भर देंगे। सो, कैसे भरेंगे, फोर मल्टीप्लाई एक्स, और एक्स की वैल्यू क्या बनी है बच्चों हमारे पास, एक्स की वैल्यू बनी है हमारे पास thirteen minus three y upon two, thirteen minus three y upon two, और आगे आपके पास क्या दिया है, five y equals to twenty three. अब ध्यान से देखना बच्चों कैसे सॉल्व कर रही हूँ मैं। देखो यहाँ फोर है, यहाँ टू है, इस टू से ये फोर कैंसिल हो जाएगा, तो पहले इसको हम काट लेते हैं, टू वन सा टू टू सा। ओके, अब क्या बच गया हमारे पास, ब्रैकेट के बाद टू बच गया और ब्रैकेट में है थर्टीन माइनस थ्री वाई, तो इनको टू से मल्टीप्लाई करेंगे। सो टू से थर्टीन को मल्टीप्लाई करेंगे तो टू थर्टीन ज़ा twenty six plus minus minus two three ज़ा सिक्स वाई और आगे बच्चों क्या दिया है? प्लस का five y equals to twenty three. Okay, अब देखो ये जो माइनस का सिक्स वाई है ये बड़ा है और प्लस का फाइव वाई छोटा है, तो मतलब हमारे पास माइनस वन वाई बच जाएगा और इक्वल्स टू यहाँ से ट्वेंटी सिक्स लेफ्ट से प्लस का राइट साइड में माइनस का हो जाएगा। So minus y equals to minus three. क्या बच गया बच्चों हमारे पास? वाई की वैल्यू आ गई थ्री। ओके, अब हमने क्या निकालना है बच्चों? X की value. Now x equals to y को पुट कर लेंगे और x की वैल्यू क्या थी हमारे पास? X की वैल्यू थी हमारे पास thirteen minus three y upon two. So यहाँ पे क्या करेंगे, अब हम y की वैल्यू भर देंगे। माइनस थ्री इंटू वाई की वैल्यू क्या है? Three, okay, upon two. Solve करेंगे बच्चों, थर्टीन माइनस माइनस थ्री और थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे तो plus minus minus three three is nine upon two. Okay, तो क्या आ गया हमारे पास? थर्टीन में से नाइन माइनस हो जाएगा फोर अपॉन टू। टू से फोर को कैंसिल करेंगे, क्या बच गया? टू। सो इसका मतलब x की वैल्यू हमारे पास आ गई two. Okay, so therefore x equals to two and y equals to three, और यही हमें बच्चों सॉल्व करना था। सो आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ आ गया, ये वीडियो समझ आ गया बच्चों, समझ आ गया है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब भी करना। Thank you so much.